नमस्कार स्वागत है आपका न्यूस वर्ल इंडिया में आपके साथ मैं हूँ पारुल त्यागी एक ऐसी एक्टरिस जिसने काफी कम उम्र में बॉलिवुड में अपनी पहचान बनाई एक के बाद एक हिट फिल्म में देकर बड़ी और स्थापित हिरोईनों को चुनौती दी तीन सार में बीस फिल्म में कर शोहरत पाई शादी की और सिर्फ 19 साल की उम्र में दुनिया को अलविदा भी कह दिया हाला की इस एक्टरस की मौत की गुथी आज तक सुलज नहीं पाई है लेकिन उस रात क्या हुआ था इस बारे में आपको जरूर जानना चाहिए देखिए हमारी ये खास पेशकश 1990 के दशक में बॉलिवुड में अपनी एक्टिंग और मासूम चहरे के दम पर देविया भार्ती ने दर्शकों को दिवाना बना दिया था कम उम्र थी इसलिए बॉलिवुड की गुडिया भी उन्हें कहा गया 25 परवरी 1994 को जन्मी दिव्या भार्ती की मौत 5 अप्रेल 1993 को संदिक हालत में हुई थी दिव्या की मौत को आज 28 साल पूरे हो गए है मुंबई पुलिस 1998 में ही मौत की जास से चुड़ा केस बंद कर चुकी है पुलिस ने ये मान कर केस खतम कर दिया कि ये एक हादसा था दिव्या की मौत है एक राज 5 अप्रेल 1993 यही वो तारीक थी जब 19 साल की दिव्या ने दुनिया को अलवेदा कह दिया था मुंबई पुलिस के मताबिक दिव्या की मौत एक एकसिलेंट थी हाला कि आज भी लोगों को लगता है कि दिव्या की मौत के पीछे कुछ ऐसा है जो आज तक सामने नहीं आया है दिव्या ने अपने एक्टिंग करिया के शुरुआत 1990 में तेलिगू फिल्म बोबिला रजा से की थी तमाम दक्षिन भार्तिय फिल्मों का हिस्सा बनने के बाद दिव्या ने 1992 में फिल्म विश्मात्मा से बॉलिवुड में कदम रखा उनकी पहली ही सुपर हिट साबित हुई दिव्या के फिल्म शोला और शबनम की शूटिंग चल रही थी तवे फिल्म की लीट एक्टर गोविंदा से मिलने के लिए प्रेडिूसर साजित नाडियादवाला सेट पर पहुंचे थे यहीं पर उनकी मुलाकार दिव्या भार्ति से हुई यहीं पर दोनों के बीच दोसी हुई और जल ही ये दोसी प्यार में बदल गई दिव्या के 18 साल के होते ही उन्होंने गोपचोप साजित से शादी कर ली दिव्या भार्ति शादी के बाद एक अपार्टमेंट ढूंड रही थी लंबे समय के बाद उन्हें अपने सपनों का घर भी मिल गया था दिव्या ने बांद्रो के नेप्यूचन अपार्टमेंट में एक 4 बेडरूम फ्लैट की डील फाइनल कर ली दिव्या की इस डील से काफी खुश थी वो और जल से जल वो इस घर में शिप्ट होना चाहती थी 5 अपरेल को ही दिव्या को मशूव फैशन डिजाइनर नीता लुलिला का कॉल आया और वो तुलसी अपार्टमेंट में यानी उनके फ्लैट पर आ रही थी वो रात को करीब 10 बज़े अपने पती के साथ दिव्या के घर पहुँची तीनों लोग लिविंग रूम में बैचे थे और शराब पीते हुए बाते कर रहे थे उसी कमरे में दिव्या की नौकरानी भी मौजूद थी थोड़ी दे बात दिव्या की नौकरानी किचिन में चली गए जबकि नीता और उनके पती टीवी देखने में व्यस हो गए तभी वो अपनी लिविंग रूम की खिड़की की और बड़ी और वहां जाका बैट गई दिव्या ने खिड़की पर बैचे बैटे ही लिविंग रूम की और पीछे मुड कर देखा साथ ही वो खिड़की की चौकर पकड़ने लगी और उनका हाथ पिसल गया पलक जपकते ही दिव्या खिड़की के नीचे जागि ली जब दक नीता और उनके पती और नौकरानी खिड़की तक पहुंचते दिव्या नीचे पड़ी तड़प रही थी इसके बाद बिना कोई दे करे अभिनेत्री को कूपर अस्पतार ले जाया गया उन्हें आईसी वोर्ड में रखा गया जहां भिनेत्री ने अपनी आँखरी सास ली दिव्या किसी फिल्मी परिवार से नहीं थी पिता ओम प्रकाश भारती बीमा कंपनी में अफसर थे और माता मीता भारती एक भ्रहनी थी दिव्या ने नौवी क्लास तक ही पढ़ाई की 14 साल की उम्र में दिव्या पढ़ाई छोड का मॉडलिंग उन्होंने शुडू कर दी थी 1992 में दिव्या की फिल्मों ने उन्हें शोहरत के बड़े मुकाम पर पहुचा दिया था शारुक खान ने दिव्या के साथ ही 1992 में दिवाना फिल्म से डेब्यू किया था उस समय दिव्या महज 18 साल की ही थी फिल्म जबरदस्थ है चुई बाद में फिल्म निर्माता साजित नाडियाडवाले से शादी कर दिव्या ने सब को चौका दिया था बताय जाता है कि साजित से शादी के बाद दिव्या अकसर तनाव में रहती थी इसी तनाव की बच्छा से उन्होंने शुराब पीना भी शुरू कर दिया था जिस रात उनकी मौत हुई उस रात भी वो शुराब के नशे में थी दिव्या की मौत के बाद उनकी दो फिल्मे रंग और शतरंच रिलीज हुई वो एक्टर निल कपूर के साथ फिल्म लाडला की भी शूटिंग कर रही थी वो इस फिल्म की शूटिंग 80% खतम कर चुकी थी लेकिन उनकी अचानक मौत के बाद श्री देवी कुन की चुका कास्ट किया गया और पूरी फिल्म फिल्म से शूट की गई फिलाल के लिए इतना ही लेकिन आपको हमारी के वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए